गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम क्लास सिक्स में जो कल्चर एंड सोसाइटी है इसका नेक्स्ट पेज को रीड करेंगे। आप सभी स्टूडेंट अपनी जो बुक है उसको ओपन कर लीजिए, चैप्टर नंबर टू का पेज नंबर थर्टीन, और हाथ में पेंसिल लेकर के जैसे हम बताते जा रहे हैं ऐसे ही उसको आप पढ़ते जाइए, और जो शब्द नहीं समझ में आता है उसकी हिंदी आप अवश्य लिखते जाएँ। अगर कोई दिक्कत है तो आप सेल्फ भी डिक्शनरी से खोज कर देखेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है अर्ली ह्यूमंस, इसको हमने फर्स्ट पेज को रीड कर लिया, हम इसका सेकंड पेज को आज रीड करेंगे। और आप सभी स्टूडेंट से मेरा यही कहना है कि आपको जो भी डेली वर्क दिया जा रहा है आप उसको कंप्लीट करने के बाद उसकी फ़ोटो खींच करके इस ग्रुप पर अवश्य भेजें, साथ में अपना नाम डालें जिससे हमें ये पता चल सके कि ये किस स्टूडेंट का वर्क है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इन इंडिया, भारत में such stone such stone tools have been discover at the following sites. Such stones tools, जो स्टोन टूल्स मिले हैं, हैव बीन डिस्कवर्ड, खोजे गए हैं at the following sites. Following site, following means होता है निम्नलिखित, साइट्स मीन्स जगह पर, ये निम्नलिखित जगह पर पाए गए हैं। फर्स्ट आता है the Sohan valley. Sohan valley कहाँ पर है? The tributary of the Indus river. ये कहाँ पर है? ये ट्रिब्यूटरी किसकी है? इंडस रिवर की। इंडस का मतलब होता है सिंधु, सिंधु जो नदी है उसकी ये ट्रिब्यूटरी है। क्या नाम है इसका? Sohan valley. The upper Jhelum valley, second आपका क्या है? The upper Jhelum valley, जो झेलम के ऊपर का भाग है उसको बोला जाता है the upper Jhelum valley. Third है हमारा शिमला हिल्स, क्या है? शिमला हिल्स है। फिर आपका सिरसा है, फिर आपका बीज एंड बाण गंगा वैली, और जो बाण गंगा वैली घाटी है उसमें भी है। नेवासा एंड प्रवरा, नेवासा और प्रवरा वैलीज हैं, ये किसकी सहायक है? The trib sorry the tributaries of the Narmada river. ये किसकी है? नर्मदा की। नर्मदा वैली है आपकी, तापी वैली है, गोदावरी वैली है, मालप्रभा है एंड घाट प्रभा वैलीज है। The tributaries of the Krishna river, ये किसकी ट्रिब्यूट ट्रिब्यूटरीज है? कृष्णा रिवर की। Chambal valley, Belan valley, Tin Tin valley and other places in Tamil Nadu. अब हम इसको एक एक करके देखेंगे। पहले बताए द सोहन वैली, ये सोहन वैली किसमें है? The tributary of the Indus river, ये सिंधु नदी की ट्रिब्यूटरी, ट्रिब्यूटरी का मतलब होता है सहायक। सिरसा है, बीज है आपका एंड बाणगंगा वैली, जो बाणगंगा वैली घाटी है ये भी है। नेवासा एंड प्रवरा वैलीज, जो नेवासा है और प्रवरा वैलीज हैं, the tributaries of Narmada river. अब आप देखेंगे इस मैप में देख सकते हैं कि जो ये देखिए बेलन वैली, ये आपका लिखा है बेलन वैली, ये आपका है। और इधर आप देखेंगे ये नर्मदा वैली का क्षेत्र है, ये आपका तापी का क्षेत्र है, ये आपका बिंद का क्षेत्र है। तो इस प्रकार से आप इस मैप में जो बुक में दिया हुआ है इसको एक एक रीड करेंगे। इसी में आपका जैसे शिमला हिल्स आया था, आप ये चाइना के ऊपर देखेंगे लिखा हुआ शिमला हिल्स, यहीं पे जगह पड़ती है सिरसा बीज एंड बानगंगा वैलीज। इसी प्रकार आपको अन्य ये सारे जो प्लेस हैं उनको अंडरलाइन करेंगे और इसकी फोटो ग्रुप पर सेंड करेंगे। ये आपकी वैलीज थी, नर्मदा वैलीज है, तापी वैलीज है, गोदावरी वैलीज है, माल प्रवाह एंड घाट प्रवाह वैलीज घाटियां हैं। ये tributaries of the Krishna river, ये किसकी ट्रिब्यू ट्रिब्यूटरीज हैं? ये कृष्णा रिवर की हैं। चंबल वैली, बेलन वैली और Tin valley and other palace in in Tamil Nadu. और ये कहाँ पर हैं? ये तमिलनाडु में हैं। नेक्स्ट देखते हैं मीजोलिथिक और the middle stone age. Mesolithic का मतलब होता है मध्य पाषाण काल और दी मिडिल स्टोन एज ये क्या है? मध्य जो पाषाण युग है, इसको हम क्या कहते हैं इंग्लिश में? Mesolithic. This age is also known as the microlithic age. जो ये एज है, जो ये युग है, इसको किस नाम से जाना जाता है? माइक्रोलिथिक एज। ये इसका जो टाइम पीरियड है ये है टेन थाउजेंड से एट सॉरी एट टेन थाउजेंड से लेके एट थाउजेंड बीसी तक। It was the period of transition between the Paleolithic and the Neolithic age. जो ये समय है ये क्या है? ये ट्रांजिशन फेज है, ये परिवर्तन का क्षेत्र है किससे? पैलियोलिथिक मतलब पुरा पाषाण काल से ये किसके बीच का है? नियोलिथिक एज, जो पुरा पाषाण काल है और नव पाषाण काल के बीच का युग है। Stone tools of this period are called microliths. इस समय के जो जो टूल्स हैं, जो स्टोन से के बने हुए हैं, उनको क्या कहा जाता है? माइक्रोलिथ, माइक्रोलिथ। लिथ। तो आपने पहले कहा, इसीलिए इस एज को किस नाम से भी जाना जाता है? Microlithic age. नेक्स्ट देखते हैं नियोलिथिक एज और the new stone age. This age begin around eight eight thousand BC. जो ये नियोलिथिक एज है ये कब से स्टार्ट होता है? आठ हजार बीसी से। The tools in this age were much sharper than those of the Mesolithic period. The, the tool, the tools in the, in this age, जो इस एज के जो टूल्स हैं वो क्या हैं? वर मच शार्पर, ये अधिक और शार्प मतलब तेज हैं, नुकीले हैं, than those of the Mesolithic period, जैसे कि मीजोलिथिक पीरियड में पाए जाते थे उससे भी ये शार्प हैं।
अब हम आगे देखते हैं life of the primitive man, जो शुरुआती मानव है, the primitive man lived by hunting and food gathering. जो प्रिमिटिव मैन थे वो कैसे रहते थे, किसके सहारे? हंटिंग, शिकार के सहारे, और, और फूड गैदरिंग, फूड को गैदर मीन्स होता है इकट्ठा करना और भोजन के संग्रह पर। He wandered in search of game and food. He wandered, वह घूमा करते थे in search of game and food. तो जो वह भोजन की तलाश में और शिकार की तलाश में क्या करते थे, वह घूमते रहते थे। He preyed on wild animals, prey means होता है शिकार करना। He preyed on wild animals, और शिकार किसका करते थे? वाइल्ड एनिमल का। वाइल्ड मीन्स होता है जंगली जानवर। And collect and collected edible plants, roots, fruits, berries etcetera. और वो ऐसे प्लांट्स का कलेक्ट करते थे जिसमें कि प्लांट्स का, रूट्स का, जड़ों का, फ्रूट्स का, फलों का, एंड बेरीज, बेरीज एक प्रकार का, बेरी एक प्रकार का फल होता है। फ्रॉम फॉरेस्ट, कहाँ से प्राप्त करते थे? जंगल से। He use stone tools for hunting. He used, वह यूज करते थे टूल्स का, फॉर हंटिंग एनिमल्स, किसके लिए? एनिमल्स को हंटिंग, शिकार के लिए। चॉपिंग मीट, और मीट को, मीट को चॉपिंग मीन्स होता है छोटे छोटे भागों में काटना, चॉपिंग मीट, कटिंग वुड, और लकड़ी को काटने के लिए, and digging roots and tubers, और ये डिग मीन्स होता है खोदना, किसको? रूट्स को, एंड ट्यूबर्स। रूट्स मीन्स होता है जड़ और ट्यूबर मीन्स आप हमें बताएँगे ट्यूबर का मतलब हिंदी में क्या होता है। नेक्स्ट है he consumed raw flesh of animals and bird. He consume, वह साथ में क्या करते थे? रॉ फ्लैश ऑफ एनिमल्स, जो रॉ फ्लैश होता था एनिमल्स का एंड बर्ड्स का, उसका भी ये यूज कंज्यूम करते थे, ग्रहण करते थे। He also caught fish from stream, इसी के साथ में क्या करते थे, जो स्ट्रीम जो धाराएँ होती थी उनसे फिश को भी कैच किया करते थे। He supplemented his food from forest product, और वह अपने जो फूड है उसमें वृद्धि करते थे किससे, जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट होते थे, जो वनोत्पाद होते हैं, जैसे हिंदी में कहा जाता है वनोत्पाद, वनों से प्राप्त किए हुए उत्पाद। Thus he was totally dependent on nature for his survival. इसमें एक बात आती है, दस इस प्रकार से ही वाज टोटली, वह पूरी तरीके से डिपेंडेंट, निर्भर थे किस पर, ऑन नेचर, किस पर, प्रकृति पर, फॉर हिज सर्वाइवल, अपने को जिंदा रखने के लिए। नेक्स्ट है to protect himself from cold and rain, वह अपने को प्रोटेक्ट करते थे, बचाते थे किससे, कोल्ड सर्दी से, एंड रेन बरसात से। Early man wore skins of animals और बार्क्स ऑफ ट्री, जो अर्ली मैन थे वो वोर किया करते थे, मतलब पहनते थे क्या, स्किन्स ऑफ एनिमल्स, जो एनिमल्स की जो स्किन होती थी उसको, उसके कपड़े पहनते थे, ऑफ बार्क ऑफ ट्री, जो, जो पेड़ों की छाल होती है उसको ये निकाल करके पहना करते थे। To protect himself from the vagaries, vagaries means होता है V A G A R Y, vagary means होता है उतार चढ़ाव। जो प्रोटेक्ट हिमसेल्फ ये अपने को बचाते थे कैसे, फ्रॉम the वैगरी, जो उतार चढ़ाव होते थे किसमें, ऑफ वेदर मौसम में, एंड वाइल्ड एनिमल और किससे, जंगली जानवरों से अपने को बचाते थे। He took shelter in caves, और ये कहाँ पर शरण लेते थे, गुफाओं में, एंड रॉक्स किसमें, चट्टानों में। शेल्टर्स, शेल्टर्स और अप इन थिक ट्रीज, और जो पतले पेड़ होते थे उनके नीचे ये शरण लेते थे। तो ये आज मैंने आपका जो नेक्स्ट पेज था इसको कंप्लीट करा दिया है। आपको जो पेज नेक्स्ट है 40 नंबर पेज की आपको जो वर्ड्स दिए गए हैं इंग्लिश में आपको इस पर लिखनी है और इसके बाद आपको अपने ग्रुप पर भेजना है। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you.